राजकीय महाविद्यालय रायपुर पाली के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत। पिछली कक्षा में हमने बाबर के बारे में अध्ययन किया था। इस आज हम अध्ययन करेंगे बाबर के जो पुत्र और उत्तराधिकारी थे हुमायूं। हमने देखा था कि बाबर ने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी, परंतु बाबर ज़्यादा समय तक शासन नहीं कर पाया भारत में। दिल्ली विजय के बाद में वो केवल मात्र चार साल तक शासन कर पाया और 1530 में बाबर की मृत्यु हो जाती है। बाबर के मृत्यु के बाद उसके जो पुत्र थे हुमायूं, एकमात्र पुत्र थे, हुमायूं मुगल बादशाह बनते हैं। तो आज हुमायूं के बारे में हम संक्षेप में अध्ययन करेंगे। हुमायूं द्वितीय मुगल सम्राट। हुमायूं एक मुगल शासक था। प्रथम मुगल सम्राट बाबर के पुत्र नासिरुद्दीन हुमायूं, पूरा नाम इनका था नासिरुद्दीन हुमायूं। इनका जन्म 6 मार्च को हुआ था। 6 मार्च से लेकर 6 मार्च 1508 से लेकर यह है वही पंद्रह सौ छप्पन तक इनका जीवन, 22 फरवरी पंद्रह सौ छप्पन तक यह रहे। यद्यपि उनके पास साम्राज्य बहुत साल तक नहीं रहा, फिर भी मुगल साम्राज्य के साम्राज्य के नींव में हुमायूं का महत्वपूर्ण योगदान है। हुमायूं का चित्र आपको दिखाई दे रहा है आपकी स्क्रीन पे। तो हुमायूं ज़्यादा लंबे समय तक शासन नहीं कर पाया था क्योंकि उनको शेरशाह सूरी से पराजित होना पड़ा और भारत छोड़ के जाना पड़ा। 1540 में बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध हुआ था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। उसके बाद में हुमायूं को भारत छोड़ना पड़ा और ईरान जाना पड़ा। फिर ईरान के शाह की सहायता से वो पुनः काबुल कांधार पर कब्जा करते हुए भारत पर अधिकार करते हैं और पुनः 1555 में दिल्ली की गद्दी प्राप्त करते हैं। तो ज़्यादा समय तक शासन हुमायूं का भारत में नहीं रहा। हुमायूं का परिचय देख लीजिए। हुमायूं का परिचय देखते हैं तो हम देखते हैं कि 1530 से लेकर 1540 इनकी शासन की अवधि है। 40 में ये बाहर चले जाते हैं। 40 के बाद में ये 1555 तक राजगद्दी से विहीन रहते हैं और पंद्रह सौ पचपन में पुनः दिल्ली पर अधिकार करते हैं और थोड़े दिनों बाद ही पंद्रह सौ पचपन छप्पन में ही उनकी छप्पन में ही उनकी मृत्यु हो जाती है। इनके पूर्ववर्ती शासक थे बाबर पिताजी, उत्तरवर्ती शासक जिनके बाद शासक बने अकबर। इनका जो मकबरा है, समाधि है इनकी, वो हुमायूं का मकबरा के नाम से है। ये इसको ताजमहल का पूर्वगामी भी कहा जाता है। ये दिल्ली में है। जीवन संगनी, इन्होंने काफ़ी सारे विवाह किए जिनमें से हमीदा बानो बेगम ये अकबर की, इनके बाद जो सम्राट होते हैं अकबर, उनकी माता थे। इसके अलावा बेगा बेगम, बिघे बेगम, चांद बीबी, हाजी बेगम, महाचूचक, निवह जान, शहजादी खानम इत्यादि ये सभी इनकी पत्नियां थी। इनका घराना तैमूर मुगल घराना था। पिता का नाम क्या था? बाबर।
चलो बाद में थोड़ा सा इसका अध्ययन कर लेते हैं। जब बाबर की मृत्यु के पश्चात हुमायूं 1530 में दिल्ली की गद्दी पे संभालता है, भारत की गद्दी पे बैठता, मुगल गद्दी पे बैठता, उसके सौतेले भाई कामरान मिर्जा काबुल और लाहौर का शासन ले लेते हैं। जब बाबर की मृत्यु होती है ना तो बाबर क्या कहता है, हुमायूं को बादशाह बनाता है, अपना उत्तराधिकारी बनाता है, परंतु अपने भाइयों के साथ अच्छा व्यवहार करने के लिए कहता है। और भाई कौन थे? एक भाई थे कामरान, और उनको जो क्षेत्र दिया था काबुल और लाहौर का। बाबर ने मरने से पहले ही इस तरह के राज्य का बांट दिया ताकि आगे चलकर दोनों भाइयों में लड़ाई नहीं। कामरान आगे चलकर हुमायूं के कड़े प्रतिद्वंदी बने। हुमायूं का शासन अफगानिस्तान, पाकिस्तान, उत्तर भारत के हिस्सों पर 1530 से 1540 और फिर 1555 से लेकर 1556 तक रहा। भारत में उन्होंने शेरशाह सूरी से बिलग्राम बिलग्राम का युद्ध, जिसको कन्नौज का युद्ध भी कहते हैं, ध्यान रखना, इनको क्या कहते हैं, कन्नौज का युद्ध, कन्नौज का युद्ध भी कहलाता है, बिलग्राम का युद्ध भी है, में पराजित कर दिया। तो इसे निर्वासित होना पड़ा और निर्वासन का कुछ समय काबुल, सिंध, अमरकोट में बिताया। अंत में ईरान के साथ अहमाश के पास शरण ली। ईरान के शाह की मदद से उसने काबुल, कंधार में मध्य एशियाई क्षेत्रों को जीता। उसने 1555 में शेरशाह सूरी के जो अधिकारी थे, क्योंकि अब तक शेरशाह सूरी की मृत्यु हो चुकी थी, तो उनके जो उत्तराधिकारी थे और उनके अधिकारी थे उनको उन्होंने पराजित किया और पंद्रह छप्पन में मृत्यु हो गई। इसके साथ ही मुगल दरबार संस्कृति भी मध्य एशियन से ईरानी होती चली गई। हुमायूं के बेटे का नाम जलालुद्दीन अकबर था। जब हुमायूं निर्वासित जीवन जी रहा था, अमरकोट के राजा के पास रुका था, उसी समय जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर का जन्म हुआ। हुमायूं की मृत्यु के समय उनका इकलौता पुत्र अकबर पंजाब के कलानौर में था और यहीं कलानौर में ही अकबर को हुमायूं के बाद में मुगल सम्राट घोषित कर दिया गया था। हुमायूं नामा, हुमायूं की जीवनी उनकी जो बहन थी उन्होंने उनकी जीवनी लिखी। बहन का नाम इनका था गुलबदन बेगम। तो हुमायूं नामा एक महत्वपूर्ण पुस्तक है जिससे हमें मुगल इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। हुमायूं नामा लिखा गुलबदन बेगम ने। इसमें हुमायूं को काफ़ी विनम्र स्वभाव बताया गया और जीवनी के तरीके से उन्होंने हुमायूं को क्रोधित और उकसाने की कोशिश भी की है। हुमायूं की मृत्यु अचानक घटना से हुआ। जब हुमायूं वापस दिल्ली पे अधिकार कर लेता ना तो एक दिन क्या होता है कि वो किसी पुस्तकालय पुस्तकालय में अध्ययन करता है, पुस्तकालय में पुस्तक का अध्ययन करता है और वहाँ से पुस्तकालय की सीढ़ियों से उतरते हुए उनका पाँव फिसल जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो इसी के साथ आज का हमारा अध्ययन का जो विषय है वो समाप्त होता है। कल हम पढ़ेंगे अगली कुछ कक्षाओं में अकबर के बारे में अध्ययन करेंगे। अकबर के बाद हम शेरशाह का अध्ययन करेंगे।